Welcome to power racer, मैं हूं आपका दोस्त हर्षित और अभी आपके सामने जो कार है ये है इंडियन ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री का फ्यूचर, एक electric car, और ये है एमजी की newly launched MG ZS EV। MG ने इसे काफ़ी ज़्यादा कॉम्पिटिटिव प्राइसिंग में लॉन्च करा है, जहां ये कंपीट करती है hyundai Kona के साथ और MG Hector। आज की वीडियो में हम ये भी बात करेंगे, अगर आप एक electric car परचेस करने का प्लान कर रहे हैं या फिर एक पेट्रोल, डीजल या फिर एक सीएनजी कार, क्या आपके लिए electric car ज़्यादा बेटर ऑप्शन होगी? क्योंकि आप तो जानते ही है कि electric car काफ़ी जल्द पेट्रोल, डीजल और सीएनजी कार्स को ओवरटेक करने वाली है, जहां फ्यूचर मार्केट पूरी इलेक्ट्रिक ओरिएंटेड होने वाली है। वहीं mg motors ने अपनी ZS EV को काफ़ी ज़्यादा कॉम्पिटिटिव प्राइसिंग में इंडिया में लॉन्च करके इस मुहिम को और ज़्यादा बढ़िया बना दिया है। जैसे कि आप देख पा रहे हैं, इसमें आपको दो वेरिएंट्स ऑफर किए गए हैं, एक्साइट और एक्सक्लूसिव। जहां एक्साइट की प्राइस रखी गई है 20.88 लाख रुपीस और वहीं आपको जो इसका top of the line variant offer किया गया है 23.58 लाख रुपीस का। अगर आपने स्टार्टिंग में ही इसकी बुकिंग्स कर दी थी, यानी कि फर्स्ट थाउजेंड कस्टमर्स, उनको वन लाख रुपीस का डिस्काउंट मिला था, यानी कि ओवरऑल mg motors ने इंडिया में 10 करोड़ रुपीस का डिस्काउंट दिया है अपने कस्टमर्स को, जो कि काफ़ी बड़ी बात है। इस गाड़ी का जो साइज़ है वो क्रेटा से थोड़ा सा ज़्यादा बड़ा है, लेकिन हेक्टर से थोड़ा सा छोटा है। तो एक तरीके से ये एक मिड साइज क्रॉसओवर एसयूवी के सेगमेंट को बिलोंग करती है। फ्रंट का डिज़ाइन इसका आपको एक आईसी इंजन वाली electric car की तरह ही दिखने वाला है, यानी कि एक आप बात करें तो हेक्टर से आप इसको ज़्यादा डिस्टिंग्विश नहीं कर पाएंगे। काफ़ी ज़्यादा इंप्रेसिव इसमें फ्रंट का लुक मिलता है। इस गाड़ी को 5 स्टार की ए एन कैप रेटिंग्स मिल चुकी है, यानी कि सेफ्टी के मामले में भी ये कहीं भी Nexon, X U V three double O या फिर अल्ट्रॉस से पीछे नहीं है, उनसे ज़्यादा बेटर आपको सेफ्टी परफॉर्मेंस दे रही है। अगर आप इसकी परफॉर्मेंस की बात करें तो इसमें आपको 141 bhp की पावरफुल इलेक्ट्रिक मोटर मिलती है। रेंज की बात करते हैं तो इसमें आपको 340 किलोमीटर्स की रेंज मिल जाएगी, और वहीं अगर आप बात करते हैं इसकी रियल टाइम रेंज की तो ये आपको 280 किलोमीटर्स की रेंज दे सकती है। फ्रंट का लुक देखेंगे तो आपको लैंड रोवर डिस्कवरी की तरह इसमें आपको डी आर एल्स का डिज़ाइन मिलता है, जो कि काफ़ी ज़्यादा इंप्रेसिव लगती है। और गाड़ी का जो ओवरऑल रोड का प्रेजेंस है काफ़ी ज़्यादा शानदार दिया गया है। 17 इंचेस के आपको इसमें आपको देख सकते हैं, इसमें विंड मिल डिज़ाइन इंस्पायर्ड आपको इसमें अलॉय व्हील्स मिलते हैं, जो कि काफ़ी ज़्यादा इको फ्रेंडली इसको थीम में पूरा बनाए रखते हैं। तो हमारी वीडियो की स्टार्टिंग हुई थी कि क्या आपको एक पेट्रोल या डीजल गाड़ी लेनी चाहिए या फिर इसमें इन्वेस्ट करना चाहिए। देखिए, इलेक्ट्रिक गाड़ी की सबसे बड़ी अभी हमारे पास एक डाउन साइड है कि उसमें जो आपको चार्जिंग टाइम है वो काफ़ी ज़्यादा लगता है, जो कि mg motors ने काफ़ी ज़्यादा ध्यान रखा है। अगर आप बात करते हैं इसमें आपको चार्जिंग ऑप्शंस की, तो आप इसको टोटल 5 तरीके से चार्ज कर सकते हैं, 5 तरीके से चार्ज कर सकते हैं, लेकिन जो इसके मेन तरीके हैं वो 3 ही हैं। एक तो इसका जो पोर्टेबल चार्जर आपको इसके साथ ही मिलने वाला है 2 किलोवाट्स का, जो कि 15 से 16 घंटे लगाएगा आपको बैटरी को फुल चार्ज करने में, जिसके बाद आपको 340 किलोमीटर की रेंज मिलने वाली है। वहीं अगर आप बात करते हैं इसका एक एसी फास्ट चार्जर आपको मिलता है, जो कि आपको सात से आठ घंटे लेगा इसको चार्ज करने में। वहीं इसका एक सुपर डीसी चार्जर इसमें दिया गया है जो कि 50 किलोवाट्स का है, जो कि आपकी गाड़ी को under 40 minutes zero to eighty percent charge कर देगा। तो mg motors ने काफ़ी ज़्यादा तरीके से काफ़ी बढ़िया एक इकोसिस्टम बनाया है इलेक्ट्रिक कार्स के लिए, जो कि इस कार के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होगा। और सबसे बड़ी बात मैं आपको बताऊं कि इस गाड़ी में आपको जो रोड टैक्स है वो बिल्कुल नेग्लिजिबल पड़ने वाला है। और जो इस गाड़ी की परफॉर्मेंस है वो आप इस सेगमेंट अबव यानी कि BMW की एसयूवी से बात कर लीजिए, वोल्वो की एसयूवी से बात कर लीजिए, उनके ही लेवल की मिलने वाली है। तो एक तरीके से काफ़ी ज़्यादा परफॉर्मेंस ओरिएंटेड गाड़ी है। जीरो टू हंड्रेड ये गाड़ी अचीव कर लेती है एट पॉइंट फाइव सेकेंड के अंडर, जो कि बहुत बड़ी एक्सेलरेशन है इस सेगमेंट की गाड़ी के लिए। और इंटीरियर इसके काफ़ी ज़्यादा यूरोपियन आपको थीम में देखने को मिलेंगे, काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम लेदर का यूज़ मिलेगा आपको इसमें, एट इंचेस का इंफोटेनमेंट सिस्टम मिलेगा जो एक कनेक्टेड एसयूवी के फीचर्स होने चाहिए, यानी कि एमजी ने इसमें दिया है आपको आई स्मार्ट 2.0। सेफ्टी फ्रंट में आपको सिक्स एयरबैग्स मिलते हैं, एबीएस, ईएससी आपको मिल जाता है, हिल हिल स्टार्ट असिस्ट मिलता है, हिल डिसेंट कंट्रोल मिलता है, rear parking camera, rear parking sensors, ये सारे बेसिक फीचर मिलने वाले हैं। बाकी जो आप इसके स्पेशियसनेस की बात करें तो स्पेशियस है काफ़ी ज़्यादा गाड़ी, आपको एक पैनारोमिक सनरूफ मिलती है। इंडिया में इसका बेस मॉडल सेल नहीं किया जाता है, वो सिर्फ यूरोपियन कंट्रीज़, चाइनीज़ कंट्रीज़ और यूके में सेल किया जाता है बेस मॉडल। इंडिया में इसके टॉप मॉडल्स को ही लाया गया है, एक्साइट और एलीट, एक इसको बहुत ज़्यादा एक प्रीमियम सेगमेंट को बिलोंग करते हुए। लेकिन अगर एमजी चाहती तो इसको पंद्रह लाख से नीचे भी ला सकती थी, लेकिन वहाँ थोड़ी सी ब्रांड इमेज डाइल्यूशन का खतरा रहता है एमजी को, इसीलिए उन्होंने ऐसा नहीं करा। बाकी पावर फिगर की मैंने आपको बताई दी है कि 143 एचपी यानी कि 141 bhp के आसपास और 353 एनएम का इसका मैक्सिमम पीक टॉर्क आउटपुट आपको मिलता है। गाड़ी का एक डाउन साइड और भी है कि इसमें आपको 165 mm की नियर अबाउट ग्राउंड क्लियरेंस मिलता है, जो कि थोड़ा सा कम है। बैटरी कैपेसिटी जो इसमें आपको शो करता है पूरा सिस्टम 44.5 किलोवाट आवर की इसकी बैटरी कैपेसिटी है। बैटरी इसमें दी गई लिक्विड कूल्ड टेक्नोलॉजी के साथ, यानी कि ओवर हीटिंग का कोई भी इशू नहीं है। बाकी मैंने आपको रेंज बताई कि 340 किलोमीटर्स की रेंज है और जो इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है ये आपको सारी इन्फॉर्मेशन देने वाला है और पियानो ब्लैक फिनिश और ये सारा कॉम्बिनेशन काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगता है। स्टीयरिंग में देखेंगे तो आपको पैड पूरा लेदर दिया गया है, जो कि इसको एक बहुत बढ़िया तरीके से एक प्रीमियमनेस इसकी मेंटेन करता है कैबिन की। लिथियम आयन बैटरी पैक दिया गया है और ये सब कुछ आपको इसमें I P sixty seven rated मिलेगा, यानी कि वाटर एक तरीके से आपसे रेजिस्टेंट कह सकते हैं, जैसे कि आपको सैमसंग की फ्लैगशिप सीरीज़ मिलती है, एप्पल के फ़ोन्स मिलते हैं, जो कि अंडर वन मीटर तीस मिनट तक आपके गाड़ी को वाटरप्रूफ रखेंगे, उसके बाद कुछ भी हो सकता है, तो ऐसा मत कीजिएगा। बाकी ये टाइप टू एसी चार्जर और यूरोपियन कंबाइंड चार्जिंग सिस्टम को सपोर्ट करता है डीसी स्टैंडर्ड्स में।
तो ये भी इसका एक तरीके से एक प्लस पॉइंट है। बाकी इसका जो सबसे बड़ा इंप्रेसिव लगा हमें, जीरो टू एटी परसेंट आपकी बैटरी को चार्ज कर देगा अंडर फोर्टी मिनट्स, फिफ्टी मिनट्स में फुल चार्ज कर सकता है, मतलब इतना इसकी कैपेबिलिटी है। और सेवन पॉइंट फोर किलोवाट वाला आपके सिक्स टू एट आवर्स लेने वाला है। बाकी आप इसके देख रहे हैं सारे कंट्रोल्स को, थ्री स्टेप की आपको इसमें रीजनरेटिव ब्रेकिंग मिलती है, जो कि टाटा नेक्सॉन आपको अभी नहीं दे रही है, तो एक तरीके से ये भी इसका प्लस पॉइंट है। और बाकी देख रहे हैं आप इसके पूरे इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर और ये सब कुछ को, गाड़ी को फाइव स्टार की एनकैप रेटिंग मिल चुकी है, तो एक तरीके से बहुत ज़्यादा सेफ गाड़ी है। और लॉन्च से पहले इसको मिल चुकी है फाइव स्टार की एनकैप रेटिंग, तो वही अल्ट्रॉज वाली बात हो गई। तो आप मुझे अपने कमेंट शेयर कीजिए, क्योंकि प्राइस वाइज अगर आप बात करें तो हेक्टर से ये थोड़ी सी ज़्यादा महंगी है, लेकिन इसकी रनिंग कॉस्ट काफ़ी ज़्यादा कम होने वाली है हेक्टर के कंपैरिजन में, और परफॉर्मेंस उसी के नियर अबाउट मिलेगी, उससे ज़्यादा बढ़िया मिल सकती है आपको। लेकिन काफ़ी लोगों का ये कहना है कि जो आईसी इंजन की फील होती है वो पेट्रोल या जो आईसी या फिर पेट्रोल इंजन है हमारे, उनकी फील आपको एक इलेक्ट्रिक गाड़ी नहीं दे सकती है। तो आप मुझे कमेंट करके बताइए क्या आपकी राय है। वहीं टाटा नेक्सॉन भी इंडिया में आ चुकी है, बस वेट है तो उसकी प्राइसिंग का। हम काफ़ी ज़्यादा उम्मीद कर रहे हैं कि उसको हेक्टर की स्टार्टिंग प्राइस में रखा जाएगा, यानी कि बारह लाख सत्तर हज़ार के आसपास, जैसे इसको रखा गया है बाईस लाख के नियर अबाउट आपको ये ऑन रोड पड़ जाएगी। तो एक तरीके से एक अच्छी बात है। बीस लाख अट्ठासी हज़ार इसकी एक्स शोरूम रखी गई है। और अगर आप इसके देख पा रहे होंगे पूरे इंटीरियर की एम्बियंस को, एक अच्छा एम्बियंस रखा गया है। और यहाँ से अगर आप देखेंगे तो ये गाड़ी एक क्रॉस ओवर एसयूवी डिज़ाइन पे बेस है, फुली एक एसयूवी नहीं है, इसीलिए आपको जो पूरा लुक मिलेगा बॉनेट का वो आपको अच्छा मिल जाता है। एमजी अभी इसमें आठ साल की वारंटी दे रही है, डेढ़ लाख किलोमीटर की। वहीं अगर आप बात करते हैं एक्सटेंड करना चाहते हैं वारंटी को तो पाँच साल एक्सटेंड कर सकते हैं और अनलिमिटेड किलोमीटर आपको मिल जाएगी पूरी गाड़ी के ऊपर। वहीं आठ साल एक लाख डेढ़ लाख किलोमीटर आपको सिर्फ बैटरी के ऊपर दी गई है। बाकी आपको रोड साइड असिस्टेंट मिलता ही है। अभी इस गाड़ी को सी के डी यूनिट के थ्रू इंडिया में लाया जाएगा, यानी कि कम्प्लीटली नॉक डाउन यूनिट। अब इसके पार्ट्स को इंडिया में मैन्युफैक्चर नहीं किया जा रहा है, इसको अभी चाइना से इंपोर्ट किया जाएगा और उसके बाद इसे हलोल गुजरात में असेंबल किया जाएगा, जो कि नॉर्मली किया जाता है ज़्यादातर प्रीमियम कार्स के लिए। बाकी ये गाड़ी अभी यूके, चाइना, थाईलैंड, यूरोप इन मार्केट्स में काफ़ी अच्छी तरीके से सेल हो रही है। hyundai konami इसका सबसे बड़ा कंपटीशन है, लेकिन इसकी प्राइस उससे काफ़ी ज़्यादा कम है। वहीं इसका एक और कंपटीशन होगा टाटा नेक्सॉन, भले ही उसमें रेंज कम है, पावर कम है, लेकिन उस साइज़ की गाड़ी के लिए नेक्सॉन भी काफ़ी अच्छी गाड़ी है। अब देखना यह है कि नेक्सॉन की प्राइसिंग कितनी है। अगर इसकी प्राइसिंग आ जाती है तो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में बताता हूँ। तो वीडियो लाइक कीजिए, बाकी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बाकी स्पेशियस काफ़ी ज़्यादा गाड़ी है, इंडिया में सिर्फ इसका सनरूफ वाले वेरिएंट्स ऑफर किए जाएंगे, विदाउट सनरूफ इंडिया में कोई भी ऑफर नहीं किया जाएगा। बाकी गाड़ी के स्पेसिंग, फिट और फिनिश सब कुछ सेम रहने वाली है। हेडरूम आप देख पा रहे हैं मेरा।
अच्छा हेड रूम देखने को मिलेगा, शोल्डर रूम भी आप देख सकते हैं। बाकी गाड़ी फाइव पैसेंजर एक आप क्रॉसओवर एसयूवी में से कहता हूँ बार बार। बाकी इंटीरियर एम्बियंस आपको कहीं से भी नहीं लगेगा कि एक इलेक्ट्रिक गाड़ी है। और दूसरी बात रही इसकी रनिंग कॉस्ट की, तो रनिंग कॉस्ट इसकी काफ़ी ज़्यादा कम रहती है, मतलब छः गुना या फिर पाँच गुना तो कम रहेगी अगर आप बात करते हैं एक पेट्रोल गाड़ी की। तो ये देख ही रहे आप इसके, आप देखेंगे हम इसकी मोटर को देख लेते हैं एक बार, जो कि इसमें आपको बहुत बेहतरीन 141 bhp की इलेक्ट्रिक मोटर दी गई है, जो कि आपको 353 एनएम का टॉर्क देती है। देखिए ये है इसके, मतलब एक चाइनीज़ बिल्ड कार है, लेकिन फिर भी ब्रिटिश और ओन कंपनी है, तो प्रीमियमनेस को काफ़ी ज़्यादा मेंटेन किया गया है। एस ए आई सी ग्रुप के अंडर आता है पूरा फॉर्म, जो कि काफ़ी ज़्यादा रिलायबल और काफ़ी ज़्यादा बढ़िया गाड़ियाँ इंडिया में लाने वाला है। वहीं इनकी कई सारी गाड़ियाँ आपको देखने को मिलेगी इंडिया में, और जेड एस भी इंडिया में आ सकती है, लेकिन उसकी कन्फर्मिटी अभी नहीं है। अभी तो आप M G Z S E V को एंजॉय कीजिए। तो आपकी क्या राय है कि आप सेल्टॉस को लेना पसंद करेंगे या फिर न्यू क्रेटा को लेना पसंद करेंगे या फिर ये जेड एस ई वी को लेना पसंद करेंगे? तो ये देख रहे हैं आप इसकी पूरी इलेक्ट्रिक मोटर को, प्रॉपर आपको सब कुछ मिलेगा। लिक्विड कूल्ड आपको इसमें बैटरी पैक दिया गया है, जिससे कि चार्जिंग के दौरान कुछ भी, जैसे hyundai konami में एक बार ब्लास्ट हो गया था, ऐसा केस आपको ज़्यादा इसमें नहीं देखने को मिलेगा। बाकी साइज़ का मैं आपको बता दिया था एक बार, इसका साइज़ मैं आपको बता देता हूँ। जो इसमें आपको साइज़ मिलता है वो आपको क्रेटा से बड़ा मिलेगा, लेकिन जो इसकी आपकी अपर हेक्टर आती है उससे छोटा मिलेगा। तो एक तरीके से ये हेक्टर को भी कम्पीट कर रही है इंडिया में। दूसरी ओर अभी इसका ऑन रोड प्राइस अभी शेयर नहीं हुआ है, लेकिन इसकी लेंथ आपको बताता हूँ, 4314 मिलीमीटर इसकी लेंथ है, 1809 इसकी विड्थ है, और जो इसकी हाइट है वो 1620 मिलीमीटर्स है। ये कुछ तो हमारा एक छोटा सा इसका रिव्यू। बाकी अगर आपको पसंद आई है इसकी प्राइसिंग, जो कि twenty point eight eight lakh rupees ex showroom और twenty three point five eight lakh rupees इसकी top of the line variant की है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। Good bye.